So welcome back in sikholive.com and today we will discuss how to deploy any software from MECM configuration manager server to client machines. Okay, तो स्टेप बाय स्टेप हम लोग देखेंगे कि कैसे MECM client के लिए हम लोग सॉफ्टवेयर डिप्लॉय करते हैं और मैनेज करते हैं। अगर आप नए हैं चैनल को तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के लिए ऑल नोटिफिकेशन प्रेस करके रखें ताकि सारे अपडेट आपको मिले। हमारे चैनल पर रेगुलर बेसिस पर कंटेंट आपको मिलते हैं। MECM के बहुत सारे कंटेंट हैं यहाँ पर, मोर देन 20 प्लस कंटेंट है। इसका प्लेलिस्ट चेक करना है तो प्लेलिस्ट में आ जाओ और SECM MECM का यहाँ से कंटेंट आप देख सकते हो। सो गाइज, MECM SECM के इस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मुझे एक software deployment पॉइंट क्रिएट करना है तो स्टेप्स क्या होने वाला है। तो सबसे पहले मुझे आ जाना है अपने MECM configuration manager server पर और मैं MECM configuration manager open कर लिया। बट मुझे एक सॉफ्टवेयर डिप्लॉय करना है तो सॉफ्टवेयर डिप्लॉय करने के लिए मैंने MSI file download कर रखा है फायरफॉक्स का, और डॉट एम एस आई फाइल आपको डाउनलोड करना है। इंटरनेट पर कोई भी पैकेज आप ढूंढते हो तो डॉट एम एस आई फाइल या फिर कन्वर्टर लेकर आप मैनेज कर सकते हो। मुझे इस सॉफ्टवेयर को शेयर कर देना है जो भी आपने एम एस आई फाइल डाउनलोड किया है, तो मैं एवरी वन को यहाँ पर रीड एंड राइट के साथ जस्ट ऑलरेडी शेयर है बट मैंने कर दिया, और यहाँ से परमिशन एवरी वन को करके अप्लाई कर लेंगे। जस्ट आपको शेयर कर लेना है। ये स्टेप डन हो जाने के बाद आप अपने इस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर या जो भी डेटा है इसको आप एक्सेस कर लेंगे। तो आई थिंक मेरा जो मशीन है वो स्लैश पी एम है, एंटर कर लिया और आई थिंक ऐप डिप्लॉय करके ये है। और साथ में आप यहाँ से कंप्लीट यानी कि आप इसका प्रॉपर्टी या ये सब कुछ कॉपी कर सकते हो। प्रॉपर्टी में आकर जैसे शेयरिंग वगैरह का प्रॉपर्टी मिल जाएगा या फिर जस्ट आप यहाँ से भी कॉपी कर सकते हो। तो लेटर we will check, but सबसे पहले हमें क्या करना है, सॉफ्टवेयर डाउनलोड और शेयर करने के बाद आपको एसेट एंड कंप्लायंसेस में आकर डिवाइस कलेक्शन में आ जाना है और एक डिवाइस कलेक्शन प्रिपेयर कर लेना है। बाद में भी आप डिवाइस कलेक्शन प्रिपेयर कर सकते हो, बट यहाँ से भी आप क्रिएट डिवाइस कलेक्शन, और मैं मान लिया कि गूगल क्रोम या फिर फायरफॉक्स या फिर जो भी एप्लीकेशन मुझे डिप्लॉय करना है वो मैं कर लेता हूँ। तो all app deployment, all app deploy, ठीक है। ऑल ऐप डिप्लॉय से हमें ये पता चल जाएगा कि ये जो डिवाइस कलेक्शन है ये मैं सभी एप्लीकेशन deployment के लिए इसको सेलेक्ट कर सकता हूँ, या फिर मैं यहाँ पर दे सकता हूँ like F I R E Firefox डिप्लॉय, ठीक है। तो Firefox deploy and device collection, ताकि कहीं पर अगर लिख कर आए तो आप आसानी से समझ जाओ कि आपने डिवाइस कलेक्शन जो बनाया था वो है। कोई भी सॉफ्टवेयर बहुत आसान है डिप्लॉय करना यहाँ पर। लिमिटेड और लिमिटिंग कलेक्शन आपको करना है तो जस्ट यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है ऑल सिस्टम, ठीक है, कि किसके लिए आप ये पर्टिकुलर डिप्लॉय कर रहे हो। ऑल सिस्टम आप सेलेक्ट कर लेंगे और टोटल इधर आप देखेंगे तो सेवन सिस्टम या मेंबर काउंट यहाँ पर दिखा रहा है। ओके कर देंगे। देन फाइनली नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर मेंबरशिप रूल पूछ रहा है, इसको इग्नोर भी कर सकते हो, मैं जस्ट नेक्स्ट कर देता हूँ, कुछ यहाँ पर कोई रूल क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। ओके कर देना है एंड देन फाइनली नेक्स्ट करके कंप्लीट कर देना। बट स्टिल आप चाहते हो कि कोई रूल आप यहाँ पर ऐड करना तो नो इशू, आप यहाँ से डायरेक्ट रूल में कर सकते हैं, बट मैंडेटरी नहीं है, है ना। जैसे यहाँ पर जस्ट ऐड किया और ये सिस्टम रिसोर्सेस नेम देकर आप यहाँ पर परसेंटाइल दे देंगे, ये एट्रीब्यूट मैंडेटरी है, अदरवाइज एरर आएगा। इसको सिलेक्ट करके नेक्स्ट करेंगे। अब किसके लिए आपको करना है तो सिलेक्ट ऑल कर लो, क्योंकि आप सभी के लिए डिवाइस कलेक्शन बना सकते हो। नेक्स्ट कर दो, या फिर यहाँ से आप सिलेक्ट कर लो अपना क्लाइंट, ठीक है, आप क्लाइंट के लिए डिवाइस कलेक्शन वो कर रहे हो तो depend on you and just okay करके नेक्स्ट कर देंगे और क्लोज कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे, फाइनली यहाँ पर आपका डिवाइस कलेक्शन रेडी हो गया, क्लोज कर देंगे। तो डिवाइस कलेक्शन में आपने क्या देखा कि आपके पास आई थिंक मैं इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं फायरफॉक्स डिवाइस कलेक्शन मेरा रेडी हो गया। अब डिवाइस कलेक्शन हो जाने के बाद फाइनल मुझे एक एप्लीकेशन डिप्लॉयमेंट के लिए सॉफ्टवेयर लाइब्रेरी पर आना है एंड सिलेक्ट करना है एप्लीकेशन मैनेजमेंट, एप्लीकेशन को सिलेक्ट करना है। ऑलरेडी मैंने इससे पहले गूगल क्रोम को डिप्लॉय किया था, चेक किया था। राइट क्लिक करके क्रिएट एप्लीकेशन पर आ जाना है और यहाँ से आपको एमएसआई फाइल को सर्च कर लेना है। तो एमएसआई फाइल के लिए मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ, फॉर एग्जांपल के लिए विंडो आर पी एम पर, और आई थिंक मेरे पास है ऐप डिप्लॉयमेंट फायरफॉक्स यहाँ पर है। मुझे इसको कॉपी कर लेना है और यहाँ से जस्ट या तो यहीं पर बैक स्लैश लगाकर आप ये पूरा पाथ देख सकते हो, इसको यहाँ से सर्च कर लो, ये जस्ट यहाँ पर आ जाएगा। बट बैक स्लैश और कंप्लीट ये पाथ आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद आप दोबारा से यहाँ पर आएंगे और अपना लोकेशन पेस्ट कर देंगे finally dot M S I file के साथ। नेक्स्ट करेंगे और फाइनली नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ पर पब्लिशर दे देना है। तो मैं मोजिला लिख दिया और उसके बाद मुझे यहाँ पर कुछ चेक करना है, नहीं कुछ नहीं करना है, नेक्स्ट कर देंगे, नेक्स्ट कर देंगे और ये कंप्लीट हो जाएगा हमारा एप्लीकेशन कलेक्शन। ओके, तो कंप्लीट हो गया। ये थोड़े से बड़े पैकेजेस होते हैं तो deployment में समय लगता है। क्लोज कर देंगे। फाइनली इसको रिफ्रेश करके आप देख सकते हो कि deployment एक्टिव, सारा स्टेटस सब कुछ कंप्लीट हो चुका है एंड अभी डिप्लॉय नहीं हुआ है, यहाँ पर कोई रिजल्ट ऐसा नहीं आ रहा है, तो समरी ऑप्शन पर ही रहने देते हैं। एंड एक दो बार और यहाँ से रिफ्रेश कर लेते हैं, सक्सेस ज़ीरो दिखा रहा है। आप इस पर राइट क्लिक करके जस्ट यहाँ से आप डिस्ट्रीब्यूट कंटेंट पर आ सकते हैं एंड जस्ट नेक्स्ट करना है आपको यहाँ से एंड अगेन नेक्स्ट करना है आपको यहाँ से डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट सेलेक्ट कर लेना है और P M dot sikholive dot com जो मेरा डोमेन है इसको सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर देना है, फाइनली नेक्स्ट करना है और ये कंप्लीट हो गया। कंप्लीट हो जाने के बाद आप इसको रिफ्रेश कर सकते हो एंड आफ्टर रिफ्रेश देख सकते हो कि एक प्रोग्रेस और इसमें आ गया है और सॉरी इसको अगेन आप रिफ्रेश करेंगे, अगेन आप रिफ्रेश करेंगे तो ये प्रोग्रेस में जो भी आपका है ये कंप्लीट हो जाएगा थोड़े समय में, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब ये जो प्रोग्रेस में था ये सक्सेस में आ चुका है, तो थोड़ा समय देकर आप काम करते रहेंगे। तो इसके बाद जो भी डिवाइस कलेक्शन मैंने क्रिएट किया था एसेट एंड कंप्लाइंसेस में आकर आप डिवाइसेस में आएंगे एंड सॉरी डिवाइस कलेक्शन जो आपने यहाँ से क्रिएट किया था शायद फायरफॉक्स के ऑप्शन को लेकर, तो मैं फायरफॉक्स पर राइट क्लिक करके और जस्ट यहाँ से या फिर डिवाइसेस में आप आ जाएंगे। जस्ट आप फॉर एग्जांपल ये डिवाइसेस सेक्शन है और मान लीजिए कि मैं क्लाइंट वन के लिए ये डिप्लॉय करना चाहता हूँ या डिस्ट्रीब्यूट करना चाहता हूँ कि जो कि हमारा ये क्लाइंट वन इधर लॉगिन है या क्लाइंट वन हमारे कंप्यूटर के लिए जो क्लाइंट वन है। उसके बाद यहाँ से add selected item to existing device collection, तो डिवाइस कलेक्शन मैंने बना रखा था अभी इससे पहले फायरफॉक्स करके, तो मैंने इसको सिलेक्ट कर लेना है, ओके कर देना है और जस्ट आप यहाँ से एक दो बार रिफ्रेश कर लें। तो आपने क्या किया कि अपने डिवाइस कलेक्शन के लिए ये सॉफ्टवेयर क्लाइंट वन को डिस्ट्रीब्यूट के लिए अलाउ कर दिया। अब फाइनली मुझे क्या करना है, अपने सॉफ्टवेयर लाइब्रेरी में आना है, एप्लीकेशन पर आना है और मोजिला फायरफॉक्स पर राइट क्लिक करना है एंड then deploy option को सिलेक्ट करना है एंड then यहाँ से हमें स्टेप स्टार्ट करना है। तो ब्राउज कर लेंगे एंड मैं यहाँ से डिवाइस कलेक्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ। मेरा जो डिवाइस कलेक्शन है वो फायरफॉक्स डिप्लॉय डिवाइस कलेक्शन है, ओके कर लेंगे। नेक्स्ट करना है एंड यहाँ पर कंटेंट के लिए पूछ रहा है तो I think distribution point already मैं पहले भी दे चुका हूँ। और अब यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है एक्शन। नया इंस्टॉलेशन है तो सिंपल एज इट इज़ रहने देंगे। रिक्वायर्ड वगैरह में फोर्सफुली इंस्टॉलेशन आप सेलेक्ट कर सकते हो, देन नेक्स्ट कर देना है। टाइम स्केड्यूल कर सकते हो कब इंस्टॉलेशन आपका एग्जीक्यूट होना चाहिए, देन नेक्स्ट कर देंगे। और यहाँ से मैं नोटिफिकेशन सेलेक्ट कर लेता हूँ, देन नेक्स्ट कर देना है। और बाकी रेस्ट यहाँ पर कोई सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही वार्निंग या नोटिफिकेशन लेबल या कुछ फेलियर परसेंटेज शेयर शेयर करने की ज़रूरत है। जस्ट नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे और अभी यहाँ पर क्लोज़ कर देंगे। आपका deployment भी यहाँ पर हो गया। सो अगर deployment हमारा हो गया देन हम लोग यहाँ से इसको आ सकते हैं लाइक मोजिला फायरफॉक्स पर। Deployment यहाँ से हमारा कंप्लीट हो चुका है। Deployment टाइप हमारा देख सकते हैं क्या है, एम एस आई फाइल का डिटेल है। और अगेन हम डिवाइसेस पर आ जाए तो क्लाइंट के लिए ये deployment हो चुका है। अब क्लाइंट मशीन पर मुझे आना है और सॉफ्टवेयर कलेक्शन को मुझे सर्च करना है या सॉफ्टवेयर सेंटर मुझे ओपन करना है। तो इससे पहले गूगल क्रोम मैंने डिप्लॉय किया था, वो यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है। अगर थोड़ा समय देंगे तो आपका जो फायरफॉक्स है वो भी यहाँ पर अवेलेबल हो जाएगा। It will take time five to ten minute और मोर देन दिस आप वेट कर सकते हो। समटाइम्स वन आवर टू आवर्स का भी वेट करना होगा। तो मैं एक दो मिनट वेट करके फिर देखता हूँ, अगर अपडेट हो गया देन ओके, अदरवाइज़ ये मैंने सेम प्रोसेस डिप्लॉय करने के लिए जस्ट दिखा रखा है कि कैसे आपका deployment दिखता है। ठीक है, तो दो चार मिनट वेट कर लेते हैं। So guys approx ten minute wait किया मैंने और तभी जाकर हमारा यहाँ पर फायरफॉक्स का अपडेट आया। तो थोड़ा कम ज़्यादा ये वेट करना पड़ सकता है एज़ पर पैकेट साइज़ या फिर अपडेट भी हमारे सर्वर मशीनों के बीच में या मशीनों के बीच में थोड़ा समय लग सकता है, नेटवर्किंग पार्ट है तो इसको समझ सकते हैं। बाकी यहाँ पर इंस्टॉल करना है तो जस्ट फायरफॉक्स पर सिलेक्ट करना है और इंस्टॉल पर क्लिक कर देना है, आपका इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा। और जो भी डाउनलोडिंग प्रोसेस है वो सब यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप दिखाएगा, इंस्टॉलेशन स्टेप दिखा रहा है। तो डाउनलोड एंड इंस्टॉलिंग सॉफ्टवेयर और नोटिफिकेशन सेंटर में आपको अपडेट ये दिखा रहा था और फाइनली इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन में और इंस्टॉलेशन में ये एक स्टेटस दिखा रहा है। ठीक है, तो यहाँ से आपको कंप्लीट जो फायरफॉक्स का अपडेट है वो मिल जाएगा। इंस्टॉलेशन जैसे ही हमारा यहाँ पर कंप्लीट होगा, फायरफॉक्स यहाँ पर आ भी गया और अभी इंस्टॉलिंग आई थिंक कंप्लीट हो चुका है बैकएंड में। और ओ माय गॉड, ये फेल्ड दिखा रहा है but software installation was not successful, click to view the details. Okay, तो सॉफ्टवेयर तो मेरा आ गया बट ये ऐसा रिजल्ट क्यों दिखा रहा है, रीट्राई कर लेते हैं।
अभी मैं एप्लीकेशन पर आ जाता हूँ जो कि गूगल क्रोम है, इस पर भी मैं इंस्टॉलेशन स्टेप स्टार्ट करता हूँ और एक साथ रीस्टार्ट करके फिर हम लोग सॉफ्टवेयर वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर भी डाउनलोडिंग और आ, जो भी है इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट हो रहा है। तो इसमें कोई एरर नहीं आया, तो मतलब हो सकता हो पैकेज को लेकर कुछ कंपैटिबिलिटी और ये सब इशू हो या ये सारी चीज़ें, तो एक बार अपने सॉफ्टवेयर को अपने क्लाइंट पर मैनुअली टेस्ट कर लेंगे, देन आप इसको डिप्लॉय करेंगे, क्योंकि गूगल क्रोम में कोई प्रॉब्लम नहीं। और यहाँ पर जब मैं इंस्टॉल कर रहा था ये तो लिख कर आता ही आता, might be required, but restart कर लिया करें। और इंस्टॉलेशन में आप देख सकते हो एक फील्ड यहाँ पर दिखा रहा है, but still I can access the Firefox, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही है, ठीक है। तो स्टेटस में बस ये फेल लिख कर आया है और अप्लाइंग सॉफ्टवेयर ये कुछ ऑप्शन है, तो ये आर्टिकल वगैरह पढ़ सकते हैं और सॉफ्टवेयर अपडेटेड वगैरह डाउनलोड करके मैं भी करेंगे तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि हमारा एक सॉफ्टवेयर सेम पैटर्न में काम कर रहा है और एक हमारा यहाँ पर जस्ट फेल स्टेटस में दिखा रहा है बट वर्किंग है। तो प्रोसेस यही है इंस्टॉलेशन का, software deployment का और इन सारी चीज़ों का। मे बी आप इसको स्टेप बाय स्टेप परफॉर्म कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, have a good day.